So good morning guys, और current affairs के रिवीजन वाले सेशन में सबसे पहले महीने के current affairs का रिवीजन करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है, एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? तो आंसर होगा काजा कलास। एस्टोनिया की कैपिटल तालिन है। बताइए किस राज्य सरकार ने नई एम सेंड पॉलिसी 2020 को लॉन्च किया? तो आंसर होगा Rajasthan ने। और धन लक्ष्मी बैंक के MD CEO कौन बन गए? जेके शिवन बन गए। और धन लक्ष्मी बैंक का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा त्रिशूर, केरल में। बताइए किसे महावीर चक्र से सम्मानित किया गया भी? कर्नल बाबू संतोष को। और पर्यटकों के लिए विश्व का सबसे बड़ा सफ़ेद मगरमच्छ पार्क अभी किस राज्य में खोला गया? उड़ीसा में। उड़ीसा में जो भितरकनिका नेशनल पार्क है ना, वहाँ पे। और अंकटाड के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2020 में कौन सा देश FDI का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता था? FDI यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। आंसर होगा चाइना। अंकटाड मतलब होता है United Nation Conference on Trade Agreement, और इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। बताइए किस मंत्रालय ने शौर्यवान नाम से ई पत्रिका को लॉन्च किया? तो रक्षा मंत्रालय ने। और किसे मरणोपरांत सर्वोत्तम जीवन रक्षा पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया था? मोहम्मद मोहसिन। बताइए आकाश NG missile का सफलतापूर्वक अभी परीक्षण कहाँ पे किया गया? उड़ीसा में। ये किया था DRDO ने।
और हाँ गाइस देखिए, इंडिया के टॉप बैंक एडुकेटर्स एक बार फिर अनअकैडमी पर आपके लिए ला रहे हैं ढेर सारी फ्री क्लासेस। तो अनअकैडमी की हर क्लास कंडक्ट की जाती है आपके बैंक की हर परीक्षा की तैयारी को और भी ज़्यादा मजबूत करने के लिए। और ये सारी फ्री क्लासेस आपको मिलेंगी अनअकैडमी पर, जहां पर आप अपने फेवरेट teacher के साथ अपने घर से अपने पर्सनल शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। और अनअकैडमी की हर क्लास आप लाइव नहीं तो बाद में रिकॉर्डेड सेशन के द्वारा भी अटेंड कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो क्लास को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं। और आप लाइव क्लास में आस्क अ doubt feature के द्वारा टीचर से अपने डाउट भी क्लियर करवा सकते हैं। और आप लाइव क्विजेज और टेस्ट सेशन भी अटेंड कर सकते हैं, जहां पर आपको अपनी लाइव रैंकिंग भी देखने को मिलेगी। और अनअकैडमी पर टोटल 12 भाषाओं में क्लासेस कंडक्ट होती है, तो आप अपनी फेवरेट भाषा में क्लास अटेंड कर सकते हैं। आप अपने टीचर के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, लाइव पोल में पार्ट ले सकते हैं। और ये सभी फीचर आपको मिलेंगे एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी पर और इन सभी बेनिफिट्स का लाभ उठाइए। और हाँ देखिए, अगर आप मेरा कोड जो कि है CRACKEXAM10 use करते हैं तो आपको एडिशनल 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलता है। तो आपको इन सभी क्लासेस के जो लिंक हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहाँ जा कर के आप इन सब का बेनिफिट उठा सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए ASSOCHAM enterprise of this century award 2020 से सम्मानित किया गया किनको? रतन टाटा जी को। फिर बताइए the most promising business leader Asia 2020 से सम्मानित किया गया विवेक तिवारी को। और अभी जेवर ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या कर दिया? नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ये उत्तर प्रदेश का एयरपोर्ट है। अभी उत्तर प्रदेश का तीसरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कौन सा बन गया? कुशीनगर, कुशीनगर international airport. बताइए पूर्वोत्तर भारत का पहला ग्लास ब्रिज कहाँ पे बना? बिहार के नालंदा जिले में। और इसरो के स्पेस सिचुएशन अवेयरनेस के लिए समर्पित कंट्रोल सेंटर का नाम क्या है? नेत्रा। नेत्रा मतलब network for space object tracking and analysis. बताइए किसने अपनी गो ग्रीन पहल शुरू करने की घोषणा की? तो टाटा मोटर्स ने। अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस, इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडिटी डे, ये कब मनाया गया? 20 दिसंबर को। अच्छा, ITBP के डायरेक्टर जनरल किसे नियुक्त किया गया? SS Deswal को। SS Deswal हैं इसके डायरेक्टर जनरल वर्तमान में। और ICC महिला वर्ल्ड कप 2022 की मेजबानी कौन करेगा? न्यूजीलैंड करेगा। बताइए किस देश को अगले दो ओलंपिक में अपने ध्वज और नाम का उपयोग करने से प्रतिबंधित कर दिया गया? तो आंसर होगा रशिया। बढ़ते आगे।
तो चलिए कल के current affairs को रिवाइज करते हैं। तो पहला प्रश्न क्या है, किस राज्य सरकार ने कोरोना से अनाथ हुए बच्चों के भरण पोषण के लिए स्पॉन्सरशिप योजना शुरू की है? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश ने। अच्छा बताइए विश्व थैलेसीमिया दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 8 मई को। और इसकी थीम रही addressing health inequalities across the global thalassemia community. बताइए लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड 2021 में sports man of the year का अवार्ड किसने जीता? राफेल नडाल ने। ये स्पेन के प्लेयर हैं और टेनिस खेलते हैं। और महिलाओं में जीता है नाओमी ओसाका ने, जो कि जापान की टेनिस प्लेयर हैं। जबकि बेस्ट टीम का अवार्ड मिला बेयर्न म्यूनिक को, जो कि जर्मनी की फुटबॉल टीम है। फिर बताइए New York City international film festival में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता किसे चुना गया? तो आंसर होगा अनुपम खेर को, हैप्पी बर्थडे नाम की शॉर्ट फिल्म के लिए। और हाथियों की जनसंख्या को कम करने के लिए हाथियों को बड़े पैमाने पर मारने का प्रस्ताव दिया किसने? जिम्बाब्वे ने, जिम्बाब्वे सरकार ने। जिम्बाब्वे की कैपिटल हरारे है, प्रेसिडेंट इमरसन मंगांगवा। बताइए CBSE ने परीक्षा के समय छात्रों की मदद करने के लिए किस एप्लीकेशन को लॉन्च किया, किस नाम से एप्लीकेशन है वो? CBSE दोस्त फॉर लाइफ। CBSE के चेयरमैन कौन है? मनोज आहूजा। और विश्व के सबसे ऊंचे शिखर पर 25 बार चढ़ने वाले दुनिया के पहले पर्वतारोही बन गए कौन? कामी रिता शेरपा, नेपाल के पर्वतारोही हैं।
और prime global cities index Q1 2021 report में टॉप शहर रहा चाइना का शेंझेन। भारत से दिल्ली 32 पे है, मुंबई 36 पे है। बताइए 12 वर्ष और उससे ज़्यादा उम्र के बच्चों के लिए फाइजर बायोटेक कोरोना वैक्सीन को मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया कनाडा। और किसे पश्चिम बंगाल विधानसभा का अध्यक्ष चुना गया? बिमन बंदोपाध्याय को। वनराज भाटिया का निधन हो गया, क्या थे ये? संगीतकार थे। बढ़ते आगे स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करेंगे। बताओ डीआरडीओ के चीफ कौन है? आंसर होगा जी सतीश रेड्डी। इनका कार्यकाल 2 साल के लिए बढ़ा दिया गया था अभी। Who painted my lust red नाम की बुक को किसने लिखा? श्री अय्यर ने, निरुपमा यादव ने लिखा। और सदस्यता नाम की बुक को लिखा विजय कुमार ने, बिहार विधानसभा के अध्यक्ष हैं ये, और इसको रिलीज किया था बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। एक और बुक है the India way strategies for an uncertain in world, तो आप जान चुके होंगे इसको लिखा है जयशंकर ने, सुब्रमण्यम जयशंकर ने। तो आप जान चुके होंगे इस बुक को लिखा है हमारे विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर ने। फिर बताओ एयरफोर्स डे ये हमने कब मनाया, कब मनाते हैं? 8 अक्टूबर को मनाते हैं। एयर चीफ मार्शल हमारे राकेश कुमार सिंह भदौरिया हैं। अब है नुआखाई फसल, ये उत्सव मनाया जाता है कहाँ पे? उड़ीसा में। चावल की नई फसल आने पे इसको मनाया जाता है। टर्की की कैपिटल क्या है? तो अंकारा है। करेंसी है लीरा। प्रेसिडेंट है रिसेप तैयब एर्दोगन। और वैसे आपने टर्की का नाम सुना होगा न्यूज़ में, अभी ब्लैक सी में नेचुरल गैस के भंडार खोजे गए थे यहाँ पे। गैस्ट्रिक कैंसर नाम की बुक को लिखा किसने? डॉक्टर अशोक के वेद ने, और इसको रिलीज किया था हमारे डोनर मंत्री, development of north east region मंत्री जितेंद्र सिंह ने। बढ़ते हैं आगे, डेज की बात करते हैं। चलो, विश्व समुद्री दिवस बताओ कब मनाते हैं? तो कोई फिक्स डे नहीं है, सितंबर का लास्ट थर्सडे को मनाया जाता है। लास्ट टाइम हमने 24 सितंबर को इसे मनाया था, जिसमें इसकी थीम रही थी sustainable shipping for a sustainable planet. अब ध्यान देना, ये तो हो गया विश्व समुद्री दिवस। एक राष्ट्रीय समुद्री दिवस यानी कि नेशनल मैरीटाइम डे भी होता है, जो हम हर साल 5 अप्रैल को मनाते हैं। फिर है वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे, ये होता है 25 सितंबर को, जिसकी थीम थी ट्रांसफॉर्मिंग ग्लोबल हेल्थ। अब बताओ वर्ल्ड एनवायरनमेंट हेल्थ डे हमने कब मनाया? तो आंसर होगा 26 सितंबर को। और एक वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे भी होता है जो आप जानते ही हो, 5 जून को मनाया जाता है। और बताओ वर्ल्ड टूरिज्म डे, ये होता है 27 सितंबर को, जिसकी थीम रही टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट। वैसे हमने पढ़ा था एक नेशनल टूरिज्म डे भी होता है जो हम मनाते हैं 25 जनवरी को, और 25 जनवरी को ही नेशनल वोटर्स डे भी मनाया जाता है। फिर है वर्ल्ड रेबीज डे, ये 28 सितंबर को मनाया जाता है, जिसकी थीम थी एंड रेबीज कोलैबोरेट वैक्सीनेट। फिर है वर्ल्ड हार्ट डे,
29 सितंबर को होता है ये, जिसकी थीम थी use heart to beat cardiovascular disease. अब बताओ international day for food loss and waste reduction 29 सितंबर को हमने इसे मनाया पहली बार अंतर्राष्ट्रीय खाद्य हानि और अपशिष्ट न्यूनीकरण दिवस के रूप में। थीम थी इसकी stop food loss and waste for the people for the planet. अब बताओ अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे, ये 30 सितंबर को मनाया जाता है, जिसकी थीम थी finding the worlds for a world in crisis. अब बताओ इंटरनेशनल योगा डे, आप जानते ही हो 21 जून को मनाते हैं, लेकिन इसकी थीम क्या रही थी? Yoga for health, yoga at home. आखिरी क्वेश्चन है वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे 28 जुलाई को मनाया जाता है, जिसकी थीम थी हेपेटाइटिस फ्री फ्यूचर। तो गाइज ये था आज का हमारा current affairs का रिवीजन वाला वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।